प्राइविटाइजेशन अच्छी चीज है अगर लिमिट में की जाए आज की सरकारें ज्यादा कर रही हैं अभी आपके सामने के एक्जाम्पल देती हूँ हरियाना की सरकार ने एक नया प्रोजेक्ट लॉंच किया है अगर तुम्हें पता हो जिसमें सरकार ने लिखित में अगर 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 बच्छे को अगर सरकारी स्कूल में भेजता है तो उसको पांच सो रुपए फीस देनी पड़ेगी पांच सो रुपए फीस देनी पड़ेगी और अगर वो अपने बच्चे को प्राइवेट स्कूल में भेजता है तो उसकी फीस हम भरेंगे यानि सरकार भरेगी ग्यारा सो रुपए तक हम उसको फीस दे देंगे अब सोचो अपने घड़ से बच्चा सरकारी जाएगा तो पैसे लेके जाएगा और प्राइवेट जाएगा तो खाली हाथ जाएगा क्योंकि उसके पैसे कहां से आएंगे सरकार बड़ा अच्छा काम है न अच्छी चीज़ तो है ये लेकिन इससे पता है क्या होगा पांच साथ साल बाद सरकार कहेगी बजट बहुत गड़ बढ़ा गया और ये जो 1100 रुपे हम देते हैं हम आगे इसको कैरी ओन नहीं कर पाएंगे उन पांच सालों में सरकारी स्कूल बंद होने की कगार पर आ गए होंगे धीरे-धीरे करके सरकारी स्कूल से एड्मीशन्स खतम अभी भी कम है खतम फिर दो-तीन साल बाद क्या करेंगे बजट में कहेंगे सरकारी टीचर्स बिनवाद तंखा ले रहे हैं बच्चे तो है नहीं बिनवाद पंखे चला लेते हैं खड़चा है चपडासी रखना पड़ता है क्योंकि सरकारी स्कूल के टीचर कहां जाएंगे सेलड़ी तो मिलती है मूटी, फिर कहेंगे सरकारी स्कूलों को प्राइविटाइज कर देते हैं, जिसको खरीदने हो स्कूल वो बता देना, पूरे देश में इमेजन करो हर गाओं में स्कूल है, कितनी कितनी जमीन होगी, हर जगे कुछ नो कुछ बिल्डिंग बनी हुई है, यह अर्बो की संपत्ती है, किसके पैसों से बनी है यह? हमने, हमने कभी तो टेक्स दिया हमारे माँ अपने दा देने, हमारे उस पैसे की संपत्ती को बेचने वाला कौन? सरकार, वो पैसा खाने वाली सरकार, उस पैसे का इस्तमाल हमारे लिए थोड़ी न करेंगे, हमें प कैसे करें अब सारे बच्चे ढ़ल गए प्राइवेट की तरह क्योंकि वो फ्री सोच रहे हैं इसको वो सोच रहे हैं हमारी फीस कौन दे रहा है सरकार सरकार ये फीस कुछ सालबात बंद कर देगी और जब वो गरीब लोग वापस आएंगे न कि यार सरकार नहीं रहे दी चल अडानी प्राइवेट स्कूल और जब जाके यहां फीस पता करेंगे न तो पांच हजार मिनिममम फी है अब बताओ वो मजदूर का बेटा वो किसान की बेटी कहां पढ़ेंगे सब चीजे इतनी महंगी हो जाएंगी आने वाले पांच से आठ दस सालों के अंदर कि तुमा करते हैं यह एरो प्लेन है अमीरी जाता है से बैठके कर दो प्राइवेटाइज हमें कोई दिक्कत नहीं बेच देते एर इंडिया दिक्कत नहीं है लेकिन प्राब्लम वो है जिस चीज का इस्तमाल कौन करता है गरीब और तुम उसको प्राइवेट कर रहे हो जैसे गरीब के पास option भी तो नहीं है न वही एरो प्लेन में बैठने वाला 12,000 की टिकेट ले चाहे 20,000 की उसकी जेप पे ज्यादा फरक नहीं पड़ता पर बस में चलने वाले आदमी जो रोज बिचारा 10 रुपे बचाने की सोचता है अगर तुम टिकेट 10 की जगे 50 की करोगे तो वो ओ बिचारा मर गया और कैसे जीफन जीएगा तो जो प्रयविटाइज कहते हैं तो अच्छी चीज़ हैं अमीरों वाली चीज़ों को प्रिविटाइज करता है उसकी चीज़ें क्यू अगरी हो और सरकार अब जो अगली नज़र रख रही है वो शिक्षा पे है तो मेरे ये स्कूल कुछ सालों में सारे जान बूज के डूबते हुए दिखाये जाएंगे यह सब चीजे ना इतनी प्लैनिंग से होती है कि पता नहीं चलता कैसे चीजों का स्तर पहले धीरे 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 गिराया जाता है और ऐसे दिखाया जाता है काम नहीं कर रहे हैं आज की डेट में किसी इंडियन से पूछो सरकारी स्कूल का क्या हाल है तो वो 100% क्या कहेगा कि बहुत बक्वास कुछ पढ़ाई नहीं होती ऐसी पिक्चर दिमाग में क्रियेट करके और 10-20 साल में रास्ता बन गया कि हर आदमी के मन में कि यह बक्वास है बहुत पैसा खाता है सरकारी कि अधार मापाती गैसा है प्राइवेट में क्यों से काम लिया जाता है सरकार में निकम में जानभूच की बनाए जाते है अगर इन सरकारी स्कूलों पर time to time school inspectors है हर Monday checking हो और school inspector का काम ही ये हो कि आपके अंडर जितने school है न वो आपको Monday Tuesday Friday जाके check करने है किसी भी class में inspector जाए तीसरी class खड़ा हो किसी बच्चे को यह लिखके दिखाओ नहीं लिखना आया तो किसकी जिम्मेदारी है ये पकड़े जाएं अगर दो साल ढंक से काम कर लेंगे, टीचर्स कैसे नहीं पढ़ाएंगे, टीचर्स इसलिए नहीं पढ़ाते हैं, क्योंकि टीचर्स को पढ़ाने का महौल ही नहीं दे रखा, इतने फाल्तू के काम दे रखे हैं, ताकि आने वाले सालों में दिखाएं कि ये बकवा स्कूलें बंद करना ही ठीक है, फिर आपको और मुझे भी लगेगा, हाँ यार, यह सरकारी स्कूल कुछ करते ही नहीं है, जबकि असलियत यह है कि सरकार चाहती नहीं कि सरकारी स्कूल कुछ करें, वरना हर कोई काम कर सकता है, इन्ही सरकारी स्कूलों से IES निकले हैं ना पहले लोग, जब तक यह प्राइवेट का कॉंसेप्ट नहीं था, तो पढ़ाई यहीं थी, आज भी सरकारी स्कूल का टीचर बनने के लिए, Math, Science, English, Reasoning, Hindi, GK, करन्ट सब सीखना पढ़ता है, टीचर बनना असान नहीं है सरकारी स्कूल में, जो तुम पढ़ रहे हो न, तुम से ज्याद पढ़ना पढ़ता है, और उसके बाद फिर कहते हैं सरकारी स्कूल में करते क्या है, माहौल तुम चाहते ही नहीं क्रियेट हो, फिर बनेगा कैसे, आगे देखे,